बढ़ी हुई sharir ki garmi, जिसे हाइपरथर्मिया भी कहा जाता है, एक ऐसी स्थिति है जहां शरीर का आंतरिक तापमान सामान्य सीमा से ऊपर हो जाता है। यह कई कारणों से हो सकता है, जैसे उच्च तापमान के संपर्क में आना या लंबे समय तक शारीरिक परिश्रम करना। इस लेख में हम sharir mein garmi badhne ke lakshanों पर चर्चा करेंगे और यदि आप इसका अनुभव करते हैं तो क्या करें। अत्यधिक पसीना आना। sharir ki garmi badhne के पहले लक्षणों में से एक अत्यधिक पसीना आना है। गर्मी के लिए आपके शरीर की स्वाभाविक प्रतिक्रिया पसीना छोड़ना है, जो त्वचा को वाष्पित होने पर ठंडा करता है। यदि आपको सामान्य से अधिक पसीना आ रहा है तो यह इस बात का संकेत हो सकता है कि आपका शरीर अपने तापमान को नियंत्रित करने की कोशिश कर रहा है। दमकती त्वचा। जब आपके शरीर का तापमान बढ़ता है तो आपकी त्वचा लाल और दमकती हो सकती है। ऐसा इसलिए है क्योंकि त्वचा की सतह के पास की रक्त वाहिकाएं फैल जाती हैं, जिससे अधिक रक्त प्रवाहित होता है और गर्मी निकलती है। तेज दिल की धड़कन। sharir ki garmi badhne से आपके दिल की धड़कन तेज हो सकती है, क्योंकि यह शरीर को ठंडा करने के लिए अधिक रक्त पंप करने की कोशिश करता है। यदि आप देखते हैं कि आपकी हृदय गति सामान्य से अधिक है, तो यह अतिताप का संकेत हो सकता है। सिरदर्द। हाइपरथर्मिया से सिरदर्द हो सकता है, जो हल्के से लेकर गंभीर तक हो सकता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि sharir ki garmi badhne से मस्तिष्क में रक्त वाहिकाएं फैल सकती हैं, जिससे दबाव और दर्द हो सकता है। मतली और उल्टी। यदि आपके शरीर का तापमान बढ़ना जारी रहता है तो आपको मतली और उल्टी का अनुभव हो सकता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि हाइपरथर्मिया शरीर की प्राकृतिक प्रक्रियाओं को बाधित कर सकता है और निर्जलीकरण का कारण बन सकता है, जिससे पाचन परेशान हो सकता है। चक्कर आना और बेहोशी। हाइपरथर्मिया मस्तिष्क में रक्त के प्रवाह में कमी के कारण चक्कर आना और बेहोशी पैदा कर सकता है। अगर आपको हल्का सिर या बेहोशी महसूस होती है तो तुरंत चिकित्सा सहायता लेना महत्वपूर्ण है। मांसपेशियों में ऐंठन। sharir ki garmi badhne से मांसपेशियों में ऐंठन हो सकती है, खासकर पैरों और पेट में। ऐसा इसलिए है क्योंकि निर्जलीकरण और इलेक्ट्रोलाइट असंतुलन से मांसपेशियों में थकान और ऐंठन हो सकती है। यदि आप इनमें से किसी भी लक्षण का अनुभव करते हैं तो अपने शरीर के तापमान को कम करने के लिए कार्रवाई करना महत्वपूर्ण है।
इसमें ठंडे वातावरण में जाना, पुनर्जलीकरण के लिए तरल पदार्थ पीना और ऊर्जा बचाने के लिए आराम करना शामिल हो सकता है। यदि आपके लक्षण गंभीर हैं या बने रहते हैं, तो तुरंत चिकित्सा की तलाश करें।